मत्यप्रदेश के नगरे विकास मंत्री जैवर्धन सिंग ने कहा कि राज्य सरकार जल्द ही लैंड पूलिंग पॉलिसी लाएगी जिसमें भू धारकों को स्टेक होल्डर बना कर भूमी का विकास किया जाएगा। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि मत्यप्रदेश में मैट्रो रेल के साथ ही रैपिड रेल चलाने की भी योजना बनाई है। देखिए खास रिपोर्ट कमलनाथ सरकार ने मत्रदेश में 11 महिने के उम्र पूरी कर ली है लिहाँसा प्रदेश के नगरी प्रिशासन मंतरी जैवर्धिन सिंग ने जनता के सामने अपने विभाक के 11 महिनों के उपलब्धी रखी सरकार प्रदेश में लैंड पूलिंग पॉलिसी लाएगी जिसमें भूधारकों को स्टेक होल्डर बनाकर भूमी का विकास किया जाएगा इस पॉलिसी में हाउसिंग बोर्ड, एमपी टूरिजम डिपार्टमेंट एवं स्थानिय निकाय भी सम्मिलित किये जाएगे ताकि आ पानी सप्लाय की ओजना संचालित है या फिर काम चल रहा है लेकिन जब हम बात करेंगे सुविज लाइन की तो सुरफ 55 या 60 शेर है जिनमें काम चल रहा है सुविज का तो भविश्य में जब 6-310,320 शेरों में काम चल लोगा सुविज का तो वापेस फिर रोड की साइट खुदे ही तो ये अफकोस एक हमेशा समस्या रहेगी लेकिन आपका पॉइंट सही है कि एक ऐसी प्लाइनिक होनी चाहिए कि चाहे काम अंडर्ग्राउंड केबल का हो चाहे काम सुइज लाइन का हो चाहे काम वाडर सप्लाई का हो चाहे काम बिजली कनेक्शन का भी हो जो अंडर्ग्राउंड केबलेंग है तो हम हर smart city में smart roads ऐसी ले रहे हैं जो modern roads कहलाएंगी और उस basis पे फिर हम कैसे इसको और cost effective मनमें कर सकते हैं तो अगर आप देखें तो अगर पूरे शहर को हम कि हम wiring और electricity हम underground cabling करें लेकिन अगर smart roads में हम इसको अभी से चालू करें तो हमको फिर एक आइडिया होगा कि इसको अगर हमको पूरे शहर में लागू करना है तो उसमें हम क्या एकनोविज़ा स्केल आ सकते हैं तो इसकी हम अब टेस्ट आउट करेंगे मधिपदेश में मेट्रो रेल के साथ ही रैपिड रेल चलाने की योजना बनाई चा रही है मेट्रो रेल की तुलना में रैपिड रेल अधिक तेच चलती है यहां भवीशी की एक बहुत बड़ी सौकात मधिपदेश के लिए रहे की इसके तहत इंदौर उज्जैन और वेट में और फिर निगम के करमचारियों के माधियम से ही पूरा कलेक्शन और डिस्पोजन होता था यह मॉडल सफल हुआ था जिसके कारण इंदौर को पूरे देश में प्रतमस्तान प्राप्थ हुआ था लेकिन मध्यपदेश में इंदौर मॉडल होने के पूरे राज्य में क्लस्तर बेस्ट टेंडर्स किये गए थे जिसमें प्राइबिट कंप्नियों को क्रोरो रुपए का ठेका दिया गया था और जिसका काम बिलकुल संभव भी नहीं था आप मानों के उधारन के लिए रीवा सतना सीधी का एक क्लस्तर बना दिया था जिसमे कच्रा सतना का है लेकिन गाड़ी से वो कच्रा रीवा आता था और एक क्लस्तर की रूप में लगभग 10-15-20 शेरों का एक साथ जो विवस्ता थी वो बिलकुल सफर नहीं हो पारी थी हमने ये टेंडर निरस किये और हमने कहा कि डिसेंटलाइज मॉडल पे ही पूरे देश के हर शहर में लागू हो ताकि इंडर मॉडल को फिर हम पूरे देश में भी लागू कर सके तो यह हमने प्रतिया चालू कर ली है इस सिंग ने बताया कि मध्यप्रदेश के शहरों में 350 इलेक्रिक बसें चलाई जाएंगी तथा चरणबध तरीके से धीरे-धीरे खुपाल, गौालियर और अजयन में भी चलने लगेंगी यूरो रिपोर्ट, MP News, खुपाल